चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं एक नया वीडियो के साथ। यह है एप्सन का L three one double zero. अगर आपके प्रिंटर में एल सीरीज का अगर प्रिंटिंग अच्छे से नहीं दे रहा है, प्रिंटिंग कलर ठीक नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे है आप लोगों के लिए दो ट्रिप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग अपने जो प्रिंटर है, प्रिंटर को पहले पावर ऑफ कर देना और उसके बाद यहाँ पे स्टॉप बटन आप लोग अच्छी तरह से देख लीजिए। यहाँ पे है स्टॉप बटन, ये है स्टॉप बटन। स्टॉप बटन को पहले आप लोग प्रेस करके रखना। इसको प्रे-, प्रेस करके रखने के बाद आप लोग पावर बटन को प्रेस कर देना, ठीक है। ऐसे एक दो सेकंड प्रेस करने के बाद आप लोग जो है इसको रिलीज़ कर देना। हो गया भाई। चलो यहाँ पे जो आपका पावर बटन ब्लिंक कर रहा है, ये हमको एक पेज प्रिंट करके निकाल करके देखा। देखो यहाँ पे जो है ये, ये पेज, ये पेज यहाँ से निकल करके आ रहा है दोस्तों। तो आप लोग अच्छी तरह से देख लो, ये हमको एक पेज निकाल करके देगा और उससे हमको पता चलेगा कि हमारा जो प्रिंटिंग है, यानी कि कलर जो प्रिंटिंग हो रहा है, ब्लैक एंड व्हाइट जो प्रिंटिंग हो रहा है, वो ठीक से क्यों नहीं हो रहा है। तो चलो यहाँ पे आप लोग लाइन्स देख लो, यहाँ पे ब्लैक लाइन्स भी है, कलर लाइन्स भी है। तो वाई एम सी का लाइन आप लोग देख लो, यहाँ पे गैप बहुत है, तो आप लोग देख लो गैप बहुत आ रहा है यहाँ पे। तो ब्लैक एंड व्हाइट में भी यहाँ पे भी आपका गैप आ रहा है, कलर में भी गैप आ रहा है। तो ये गैप को हटाना चाहिए। तो ये गैप जो है इसको हम कैसे हटाए, तो चलिए आपको सीधे हम अपने कंप्यूटर में ले चलते हैं और ले चलाकर आपको दिखा देते हैं कि यहाँ जो लाइंस है, ये लाइंस में जो गैप है वो गैप कैसे हटाया जा सकता है। तो हमारे यहाँ पे है, हमने लैपटॉप ऑन करके रख दिया है। तो अभी हम राइट साइड में नीचे में यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना पड़ेगा। इसको क्लिक करने के बाद आप लोग देख लीजिए यहाँ पे हमारे दो प्रिंटर है, L three two double zero, L three one double zero. यहाँ पे हम L three one double zero को प्रेस किया है। प्रेस करने के बाद आप लोग देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारे हैं, क्या क्या है, मॉनिटरिंग परफॉर्मेंस, नजल चेक कर सकते हैं, हेड क्लीनिंग कर सकते हैं, प्रिंट हेड अलाइनमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमको करना ज़रूरी है हेड क्लीनिंग, क्योंकि हेड जो है वो ठीक से हमको प्रिंट आउट नहीं निकाल करके दे रहा है। यहाँ पे जो हमने पहले स्टेप में जो किया है, दो जो बटन है, पावर और स्टॉप बटन जो हमने क्लिक करके किया है वो नजल चेक था दोस्तों। यहाँ पे प्रिंटर सेटिंग में हम क्लिक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। यहाँ पे प्रिंटर सेटिंग में हमने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद ये सीधे हमको प्रिंटर प्रॉपर्टीज में ले गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए जो है हम प्रिंटर प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ पे नजल चेक ऑलरेडी हो चुका है। हमने जो पहले प्रेस किया था पावर और स्टॉप बटन, और अभी हमको क्या करना है, हेड क्लीनिंग करना है। तो अगर आप लोग हेड क्लीनिंग करोगे तो आपका जो प्रिंटर है वो प्रिंटर पहले जैसा हो जाएगा। अगर हेड क्लीनिंग कैसे करें उसको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में हम एक लिंक दे देंगे, आप लोग जा कर के उसको चेकआउट कर लेना दोस्तों, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे दोस्तों। यहाँ पे कम्युनिकेशन एरर, जी बिल्कुल हमने डाटा केबल नहीं लगा इसलिए ये दिखा रहा है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।
प्रिंटर रिलेटेड बहुत सारे सॉल्यूशन हम अपने वीडियोस में अपलोड करके रख दिए हैं, तो आप लोग जा करके देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।